देखिए अब पाइपलाइन मेरा इस तरह से आगे जा रहा है। अब देखिए यहाँ पे लिया मैं, अब इसको यहाँ पे रिड्यूस कर रहा हूँ। ये डेढ़ इंच का पाइपलाइन है, इसको रिड्यूस कर दिया। टैंक वाला लाइन है, कोल्ड वाटर लाइन है, नीचे फ्रेश वाटर लाइन है। अभी ये भी बताऊंगा Bathroom के अंदर फ्रेश वाटर सप्लाई लाइन क्यों दिया गया है। अब ये वाला जो वाल आप देख रहे हैं ना, ये भी Bathroom का ही वाल है। अब इसी वाल में मेरा इस साइड भी Diverter फिट हुआ है, उस साइड भी Diverter फिट हुआ है। अभी मैं आपको दिखा दूंगा। देखिए दोनों पाइपलाइन मेरा यहाँ पे आया। उसके बाद देख आप एक यहाँ पे देख रहे हैं ना, टी लगा है, ये मोटर वाला सप्लाई लाइन है, submersible pump वाला, ठीक है। टी लगा के इसको मैं दे दिया उस Bathroom में सप्लाई। उसके बाद ऊपर वाला जो है आप देख रहे हैं, देखिए यहाँ पे आया। आप देखिए दोस्तों, एक टी दिया यहाँ पे, उसके बाद आप यहाँ पे इस तरह से आगे लिया, एक एल्बो दिया। आप देखिए नीचे लिया one by one by two का ब्रास एल्बो दिया। अब ये जो है ना, ये है अपना गीजर का पॉइंट। गीजर का पॉइंट आप समझिए किस तरह से बनाएंगे और कौन कौन सी बारीकियों का आपको ध्यान रखना है। यहाँ भी जो है प्लम्बर बहुत बड़ी गलती करते हैं, सब उल्टा सीधा पाइप लगाते हैं। किस साइज का पाइप लगाना है वो आप समझिए, अदरवाइज जो है प्रेशर पूरा चौपट हो जाएगा, प्रेशर को बैलेंस नहीं कर पाएंगे। प्रेशर को बैलेंस करना बहुत बड़ी बात है, क्योंकि देखिए बैलेंस का मतलब आप समझिए मैं क्या बोल रहा हूँ। कोल्ड वाटर का जो प्रेशर है, हॉट वाटर का जो प्रेशर है, दोनों एक बराबर आए Diverter में। इसी को बोलते हैं प्रेशर को बैलेंस करना, हॉट वाटर के प्रेशर को बैलेंस करना। कैसे करेंगे समझिए, देखिए बताता हूँ। सबसे पहले तो ये जो गीजर का पॉइंट है, राइट साइड कोल्ड वाटर रहेगा, लेफ्ट साइड में हॉट वाटर रहेगा, ठीक है। देखिए कोल्ड वाटर के लिए आप किसी भी साइज का पाइप रखिए, कोई भी दिक्कत नहीं है। जैसे यहाँ पे आधा इंच, पौना इंच, एक इंच, डेढ़ इंच, सवा इंच, दो इंच, तीन इंच, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन लेकिन देखिए ध्यान से समझिए, हॉट वाटर का ये जो पाइपलाइन है ना, गीजर वाले टैंक से जिस पाइप में आपका हॉट वाटर आएगा वो पाइप आपको आधा इंच या फिर पौना इंच रखना है, ठीक है। अब यहाँ पे इस पाइप का डाया अगर आप एक इंच मोटा करते हैं गलती से, तो उसके इसमें प्रेशर आपका बैलेंस नहीं हो पाएगा, क्योंकि देखिए गीजर के टैंक का जो आउटलेट है हॉट वाटर वाला, उसमें सिर्फ पानी आधा इंच फ्लो होता है। और ऐसे में अगर आप इसको मोटा करेंगे तो उस केस में क्या होगा, देखिए ध्यान से समझिए। ये पाइप है, मान लीजिए मोटा पाइप यहाँ पे लगा दिया, तो सबसे पहले हॉट वाटर का जो पानी है पाइप में पहले भरेगा, फिर गिरेगा, स्टोर होगा, फिर गिरेगा, यानी कि फ्लक्चुएट होगा, कम ज़्यादा होगा। पहले जब जब तक पूरा मोटे पाइप में पानी आपका भरा हुआ रहेगा तब तक तेज़ी से पानी आएगा एक झटके में, और जब पाइप का पानी पूरा खाली हो जाएगा उसके बाद प्रेशर आपका कम हो जाएगा, ठीक है। अब कोल्ड वाटर का प्रेशर जो है पूरा तगड़ा रहेगा, हॉट वाटर का जो प्रेशर है वो कम रहेगा। वही कस्टमर कंप्लेन करेंगे कि मेरा जो गीजर का पानी आपने देखा होगा बहुत ज़्यादा कम आता है, ठीक है। कस्टमर कंप्लेन करते हैं, तो इन सब बातों का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। एक बार फिर से समझिए, कोल्ड वाटर के लिए आप किसी भी साइज का पाइप रखें गीजर के पॉइंट के लिए, हॉट वाटर के लिए आपको आधा इंच पौना इंच का पाइप रखना है, ठीक है। इस तरह से पाइप फिटिंग आपको करना है। टोटल जितना भी पाइप फिटिंग आप यहाँ पे देख रहे हैं सारा अजय का पाइप लगा हुआ है। अब यहाँ पे प्लम्बर अपनी ब्रांड वैल्यू को बढ़ाने के लिए अब, अब अच्छे ब्रांड को चूज करेंगे, बढ़िया फिटिंग करेंगे, तभी आपका ब्रांड वैल्यू बढ़ेगा, आगे का काम मिलेगा। अगर लोकल पाइप लगा देंगे, घटिया ब्रांड का पाइप लगा देंगे, तो प्रॉब्लम आएगा, लीकेज आएगा, पाइप फूल जाएगा, फट जाएगा, कस्टमर कंप्लेन करेंगे। इस बात का ध्यान रखना आपको। गीजर वाले पॉइंट का हाइट समझ लीजिए, देखिए कितना रखेंगे। देखिए गीजर के पॉइंट का जो हाइट है टाइल्स वाले सरफेस से मिनिमम छः फीट रखेंगे, मैक्सिमम इसको आप सात आठ नौ रखें, कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। मेरे केस में इसको मैं रखा हूँ सात फीट पे। अब कुछ प्लम्बर यहाँ पे कंप्लेन ये करते हैं कि यहाँ पे गीजर का पॉइंट यहाँ पे है, गीजर मैं नीचे लगाऊंगा तो फिर गीजर का पानी कैसे जाएगा या प्रेशर कम हो जाएगा। ऐसा कोई दिक्कत नहीं है मेरे भाई। पानी का जो फ्लो है गीजर से नहीं इंक्लूड होता है, बल्कि सीधा ये मेजर किया जाता है टैंक कहाँ पे है। पानी का जो प्रेशर है वो टैंक के ऊपर डिपेंड करता है कि आपका जो टैंक है वो कितने हाइट पे है। उसके बाद अब देखिए ये Shower है, Shower का जो पॉइंट है मिनिमम छः फीट रखेंगे, मैक्सिमम इसको आप सात फीट रखेंगे। सात फीट रखने का बेनिफिट ये है कि छः फीट के आदमी भी इजीली खड़ा होकर नहा पाएंगे। अब अगर Shower का हाइट आपने छः फीट रखा है और छः फीट के आदमी को नहाना है तो झुकना पड़ेगा या फिर बैठ के नहाना पड़ेगा, Shower का एंजॉय नहीं कर पाएंगे ज़्यादा। ये Shower का हो गया, उसके बाद ये अपना फ्रेश वाटर लाइन हो गया और ये टैंक वाटर लाइन हो गया, ठीक है। देखिए ध्यान से समझिए किस तरह से यहाँ पे लिया मैं इसको। देखिए यहाँ पे डेढ़ इंच का पाइप है, इसको पहले रिड्यूस किया एक इंच के पाइप से, ठीक है, एक इंच के पाइप से रिड्यूस किया। उसके बाद अब देखिए एक इंच यहाँ पे पूरा पाइपलाइन आ रहा है, ये अपना कोल्ड वाटर है, ये मोटर वाला है, ये Shower है, ये गीजर का हॉट वाटर है। देखिए इधर आया, आप देखिए यहाँ पे समझिए ध्यान से। देखिए टी दिया, टी दे के इसको मैं नीचे रिड्यूस कर दिया। अब ये सीधा Diverter में आएगा और यहाँ पे टी देने का रीज़न ये है कि यहीं से मैं दे दिया पीछे वाले Bathroom में भी कनेक्शन, क्योंकि अगर मैं जिस तरह से यहाँ पे कटिंग चिपिंग करवाया हूँ और उधर भी करवाता तो फिर ये दीवार पूरा खत्म हो जाता, इसलिए टी लगा के इसको मैं दे दिया। कोल्ड वाटर सप्लाई लाइन है उस Bathroom का, यहाँ पे टैंक वाला है, मोटर वाला तो आपने देखा ये ऊपर मैं टी लगा के दिया हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं उस Bathroom के लिए। उसके बाद हॉट वाटर वाला आप देखिए यहाँ पे ये जो हॉट वाटर का पाइप देख रहे हैं, टी लगा है थ्री फोर का, इसको मैं दे दिया हॉट वाटर वाला उस Bathroom में और इस Bathroom में। एक गीजर से जो है, एक गीजर का जो हॉट वाटर है इसको आप मैक्सिमम जो है पंद्रह फीट तक लेके जा सकते हैं। पंद्रह से ज़्यादा लेके जाएंगे तो उस केस में क्या होगा, टेम्परेचर आपका डाउन हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रहे। अब देखिए कोल्ड वाटर लाइन इस तरह से आ रहा है, उसके बाद टी देके इसको मैं भेज दिया Wash Basin के लिए, ये जा रहा है। देखिए किस तरह से क्रॉस किया मैं, बहुत ही बारीकी से काम किया गया है। नए प्लम्बर जो है यहाँ पे कंफ्यूज होते हैं किस तरह से क्रॉस करना है, उनको प्रॉब्लम होता है। ओवरबैंड लगाते हैं, ओवरबैंड मत लगाइए, प्रेशर पूरा खत्म हो जाएगा, ब्रांड वैल्यू आपका जो है कुछ नहीं बनेगा, सब बर्बाद हो जाएगा, ठीक है। ब्रांड वैल्यू बनाने के लिए अच्छा काम करना पड़ता है, अच्छे काम के लिए अच्छे फिटिंग को लगाना पड़ता है, अच्छे ब्रांड को चूज करना पड़ता है, ठीक है। पाइप फिटिंग यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने अजय को चूज किया है। उसके बाद plumbing वाल्व में जो भी वाल्व यहाँ पे लग रहा है सब जैक्वार का लगा है, देख सकते हैं। Diverter जो है ये जैक्वार का मैंने लगाया है। Three inlet two outlet diverter है ये, फाइव वे Diverter आप बोल सकते हैं इसको, लेकिन इसका सही जो नेम है ना वो है थ्री इनलेट टू आउटलेट। अब थ्री इनलेट टू आउटलेट क्या है समझिए, देखिए समझाता हूँ मैं आपको। यहाँ पे देखिए पहला इनलेट यहाँ पे ये आ रहा है राइट साइड से, ये फ्रेश वाटर हो गया। दूसरा इनलेट देखिए यहाँ पे आ रहा है, ये हॉट वाटर हो गया। उसके बाद तीसरा इनलेट देखिए ऊपर से आ रहा है, ये टैंक वाला इस तरह से हो गया। थ्री इनलेट कंप्लीट हो गया। टू आउटलेट में पहला आउटलेट यहाँ पे स्पाउट हो गया, दूसरा आउटलेट यहाँ पे मेरा Shower हो गया। देखिए किस तरह से इसको क्रॉस करना है, करीब से दिखाता हूँ मैं आपको।
अब देखिए यहाँ पे दो पॉइंट दिख रहा है, दो टर्मिनल दिख रहा है, पीछे वाला जो है ये आउटलेट है, यहाँ पे आप देख सकते हैं एस एच आर लिखा है। एस एच आर का मतलब हो गया Shower. उसके बाद इस साइड देखिए यहाँ पे टी लिखा है और यहाँ पे इस साइड में सी लिखा हुआ रहेगा। देखिए अब यहाँ पे इस साइड में सी लिखा है, उसके बाद इस साइड में यहाँ पे आप देख रहे हैं टी लिखा है। तो इसका मतलब क्या हुआ, सी और टी का मतलब क्या हुआ समझिए। देखिए टी का मतलब टैंक हो गया, सी का मतलब कोल्ड हो गया, यानी कि टैंक वाला जो कोल्ड वाटर है, टी का मतलब टैंक, सी का मतलब कोल्ड, यानी कि टैंक वाला जो कोल्ड वाटर है वो यहाँ पे आएगा। उसके बाद ये वाला जो है यहाँ पे सिर्फ सी लिखा रहेगा, तो को यानी कि कोल्ड हो गया, यानी कि आपका जो है मोटर वाला यहाँ पे आके कनेक्ट होगा। अब प्लम्बर कन्फ्यूज ना हो उसके लिए यहाँ पे इस कनेक्टर पे टी और सी दोनों दे दिया है और यहाँ पे राइट साइड में सिर्फ सी दिया है, तो इसका मतलब हो गया कोल्ड वाटर। और यहाँ पे टी और सी का मतलब हो गया कि यानी कि टैंक वाला कोल्ड वाटर। कुछ प्लम्बर यही कंफ्यूज होते हैं। अब ये जैक्वार का Diverter है, अदर ब्रांड का जो Diverter होता है किसी किसी में एफ लिखा हुआ रहता है, ठीक है, एफ का मतलब फ्रेश वाटर, लेकिन यहाँ पे जैक्वार का है ये तो सी लिखा है, सिर्फ सी का मतलब आपको समझना है फ्रेश वाटर यहाँ पे आएगा मोटर वाला, और जहाँ पे टी और सी लिखा है वहाँ पे टैंक वाला आके कनेक्ट होगा। बाकी हर Diverter में हॉट वाटर जहाँ पे कनेक्ट होगा वहाँ पे हॉट लिखा रहेगा या फिर एच लिखा हुआ रहेगा, ठीक है, शॉर्ट फॉर्म में लिखा हुआ रहेगा एच। तो ये हॉट वाटर हो गया इनलेट है, उसके बाद ये कोल्ड वाटर हो गया मोटर वाला, ये भी इनलेट है, उसके बाद ये टैंक वाला कोल्ड वाटर हो गया, ये भी इनलेट है। थ्री इनलेट हो गया, टू आउटलेट में पहला आउटलेट देखिए Shower हो गया, दूसरा आउटलेट यहाँ पे स्पाउट हो गया। स्पाउट के पास एस पी टी लिखा हुआ रहेगा, एस पी टी का मतलब स्पाउट है। तो इस तरह से यहाँ पे जैक्वार का 5 वे Diverter इंस्टॉल हुआ है, ठीक है। उसके बाद अभी मैं आपको बता रहा हूँ मिनिमम और मैक्सिमम इसको किस तरह से देखा जाएगा, कितना अंदर रखना है कितना बाहर रखना है। उससे पहले अब ये pipe fitting आप देखिए और जो pipe fitting है उसके बाद अब देखिए मेरा ये हॉट वाटर हो गया, टी से अब ये नीचे जा रहा है। उसके बाद ये मेरा हो गया कोल्ड वाटर लाइन। यहाँ पे देखिए किस तरह से पाइप को क्रॉस किया गया है। कहीं भी जितना भी फिटिंग आप देख रहे हैं ना, देखिए यहाँ भी मैनुअल ओवरबैंड बनाया मैं 45 लगा के। उसके बाद नीचे ये देखिए यहाँ भी मैनुअल ओवरबैंड बनाया मैं, टी को दिया 45 एंगल में, उसके बाद एक 45 यहाँ पे दिया, अब ये 90 आया, एक 45 दिया यहाँ पे, एक यहाँ पे दिया, बाहर ये इस तरह से क्रॉस किया, चार 45 लगता है। और अगर एल्बो या फिर टी के साथ इस तरह से ओवरबैंड बना रहे हैं तो तीन 45 लगता है। देखिए तीन 45 दिया, एक टी दिया, इस तरह से पाइप को मैं क्रॉस किया हूँ। ये कोल्ड वाटर लाइन है, जा रहा Toilet वाले एरिया में। अब यहाँ से एक टी देके इसको मैं भेज दिया उस Bathroom में, Toilet वाले एरिया में जा रहा है। उसके बाद आप देखिए यहाँ पे दे दिया एक three four by one by two का ब्रास टी। ये जो है health faucet का पॉइंट है। हाइट अभी मैं सबका हाइट मैं आपको बताऊँगा एक साथ, आप लोग वीडियो में बने हैं, पूरा कंप्लीट आपको देखना है, पूरी जानकारी मिलेगी। उसके बाद यहाँ पे देखिए कंसील्ड दिया है मैंने, three four by three four का है, ये ओरिजिनल है, हिंदवेयर का है, लोकल नहीं है, ये हिंदवेयर का है, ठीक है। उसके बाद अब देखिए इस तरह से आगे आ रहा है और ये देखिए यहाँ पे दे दिया, यहाँ पे एक एल्बो देके इधर दे दिया, एक elbow three four by one by two का ब्रास एल्बो। अब ये जो है ना, ये है अपना जेट का पॉइंट, क्योंकि यहाँ पे Toilet आएगा, वाल हंग डब्ल्यू सी आएगा, फ्लश तो मेरा यहाँ पे हो गया। उसके बाद ये जो जेट है ना, जेट का यहाँ पे हो गया, health faucets का पॉइंट मैंने यहाँ पे दिया है, यहाँ पे साइड वाले वॉल पे माउंट हो जाएगा, उसका जो हैंड स्प्रे होगा, ठीक है। अब देखिए कंसील्ड देने का रीजन क्या है मैं आपको बताता हूँ। अब देखिए कुछ लोग क्या करते हैं, यहाँ पे कंसील्ड ना देके यहाँ पे एंगल वाल देंगे, तो एंगल वाल में या फिर टू वे एंगल वाल देंगे तो टू वे एंगल वाल में क्या करते हैं, एक में हेल्थ फ्यूचर लगाएंगे और एक में जो है पाइप लटकता हुआ जाएगा, जेट में कनेक्ट होगा। उस केस में पूरा पाइप यहाँ पे कोने पे लटकता है, काफ़ी ज़्यादा गंदा दिखता है। अब जेट का पाइप मैंने पीछे दे दिया है क्योंकि पाइप जो है पूरा लटकेगा नहीं, ये वाला एरिया पूरा खाली होगा, पाइप दिखेगा नहीं, पाइप टकराएगा नहीं, इसलिए यहाँ पे मैं कंसील दिया हूँ। अब कोई कंसील घुमाएगा, पीछे पानी फेंकेगा, फ्रेश हो सकते हैं। और ये वाला हेल्थ फ्यूसेट का है, ठीक है। उसके बाद अब देखिए पाइपलाइन इस तरह से मेरा यहाँ पे आया है, यहाँ से ले गया था उधर में। उसके बाद देखिए यहाँ पे ये जो है कोल्ड वाटर है, उसके बाद ये नीचे है हॉट वाटर। अब ये दोनों जा रहा है बाहर। Wash basin का पॉइंट मैंने दिया है, जैक्वार का बेसिन Diverter लगा है। देखिए Bathroom के बाहर से दिखा रहा हूँ मैं, बाहर आ गया Bathroom के। उसके बाद देखिए यहाँ भी क्रॉस करने का तरीका आप देख सकते हैं किस तरह से क्रॉस किया मैंने। टी को अंदर दिया, अब टी ही मेरा ओवरबैंड का काम कर रहा है। ये टी को अंदर दिया, दो फुट पाइप लगाया, बाहर लिया, दो फुट पाइप लगा के बाहर लिया। उसके बाद ये हॉट वाटर पाइप है, क्रॉस कर रहा है, जा रहा है जैक्वार के बेसिन Diverter में। यहाँ पे टू इनलेट है, वन आउटलेट है। वन आउटलेट ये स्पाउट है जो कि यहाँ पे कबर्ड है, कबर्ड से। उसके बाद टू इनलेट में पहला इनलेट ये हो गया कोल्ड वाटर, उसके बाद नीचे से हो गया दूसरा इनलेट हॉट वाटर, ठीक है। ये दोनों इनलेट हो गया, उसके बाद एक आउटलेट हो गया यहाँ पे। उसके बाद अब देखिए ये लाइन इस तरह से आगे जा रहा है, यहाँ पे इसको मैं रोक दिया, यहाँ पे दे दिया three four by one by two का ब्रास एल्बो। ये जो है अपना वॉशिंग मशीन के लिए पॉइंट है, यहाँ पे ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन आएगा, उसमें सप्लाई देने के लिए यहाँ पे मैं एक पॉइंट दे दिया हूँ, ठीक है। अब ये जो जैक्वार का बेसिन Diverter है, इसका सेपरेट मैंने वीडियो दिया है कि किस तरह से इसको आप इंस्टॉल करेंगे, हाइट क्या रखना है आपको, पाइप को कहाँ से घुमाना है, उठाना है, ताकि जो है प्रॉब्लम ना आए। इसका लिंक मैंने दिया है नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कि जैक्वार का बेसिन Diverter आप कैसे इंस्टॉल करेंगे, पूरी बारीकी से एक्सप्लेन किया है। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो क्लिक कीजिए, डिस्क्रिप्शन में जाइए, इसका लिंक मिलेगा, क्लिक करके आप वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है। चलिए वापस आइए, Bathroom में ही दिखाता हूँ मैं, और भी ज़रूरी चीज़ें हैं एक्सप्लेन करना आपको।